नमस्कार दोस्तों, आप लोग का स्वागत है मेरे चैनल में। दोस्तों आज का टॉपिक आपको थंबनेल में ही पता चल गया होगा कि एक ही झटके में करे नकली अंडों की पहचान। हाँ दोस्तों, आज का समय काफ़ी बदल गया है। इस समय में आपको हर एक चीज़ में मिलावटखोरी देखने को मिलेगी। लोगों ने लोगों ने चंद पैसे कमाने के लिए सारी हदें पार कर दी है। सबसे ज़्यादा दुखी इस बात की है कि ये रोज़ाना में उपयोग होने वाली वस्तुओं में भी मिलावटखोरी होने लगी है। सबसे दुखी की बात यह है कि मिलावटखोरी तक तो ठीक था, लेकिन बाज़ार में नकली खाने पीने वाली चीज़ों में भी मिलावट होने लगी है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही नुकसानदायक होती है। आज का टॉपिक है अंडों के बारे में। हाँ दोस्तों, जी हाँ, ठंड के दिनों में अंडों की खपत काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब ऐसे में बाज़ार में नकली अंडे आने लगते हैं। वहीं नकली अंडे वास्तविक अंडे से बहुत अलग होते हैं और ये सेहत के लिए बहुत ही नुकसानदायक होते हैं। जानकारों की माने तो ये नकली अंडे प्लास्टिक और केमिकल से बने होते हैं। आइए अब हम जानेंगे कि असली और नकली अंडे में क्या अंतर होते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें, अगर अंडे की सफ़ेद जर्दी ऊपर वाली भाग अच्छी तरह से वह मिल जाए तो इसका मतलब ये है कि अंडा नकली है। इतना ही नहीं, नकली अंडे का ऊपरी सतह हार्ड होता है और असली अंडा बहुत सॉफ्ट होता है। इसके साथ ही अगर आप अंडे को आग के पास ले जाएंगे तो उसमें से गंध आने लगती है। हाँ दोस्तों, आग के नज़दीक अगर नकली अंडे को ले जाएंगे तो उसमें से गंध आने लगती है। सबसे ज़रूरी बात की नकली अंडे पानी में तैरने लगते हैं। हाँ दोस्तों, इसका एक और उदाहरण है कि पानी में आप असली और नकली को डालेंगे तो नकली तैरने लगेंगे और असली डूब जाते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं नकली अंडे खाने से हमारे शरीर में क्या असर पड़ेगा। तो बता दें कि नकली अंडे लीवर के लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं। इतना ही नहीं, ये आपके हड्डियों को कमज़ोर कर देते हैं। इतना ही नहीं, केमिकल से बने इस अंडे का किडनी पर भी बहुत बड़ा बुरा असर पड़ता है। इससे हमारे शरीर में एनीमिया के रोग होने की बहुत ज़्यादा संभावना बढ़ जाती है। तो दोस्तों यह थी थोड़ी सी जानकारी असली और नकली अंडे की पहचान किस प्रकार करें और नकली अंडे खाने के क्या हमारे शरीर पर बुरा असर पड़ेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी प्लीज़ लाइक कर दे, कमेंट कर दे और चैनल पर प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो, तब तक के लिए टेक केयर।